हेलो my beautiful souls, कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आई हूँ वो आपकी लाइफ को चेंज करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, सबसे इम्पॉर्टेंट वीडियो में से एक है। और इसीलिए आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसी चीज़ें सिखाने वाली हूँ जिससे कि आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। मैं आप लोगों को हमेशा बोलती हूँ कि सेल्फ लव की प्रैक्टिस करिए, खुद से प्यार करिए। कुछ अफर्मेशंस भी मैंने आपको बताए हैं जो कि लाइफ चेंजिंग अफर्मेशंस हैं। आप लोग I hope use कर रहे हो। आप सबने मुझे प्रॉमिस भी किया था कि आप सब यूज़ करोगे। तो आज मैं कुछ ऐसी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स बताऊंगी जिसकी वजह से आप खुद से और भी ज़्यादा प्यार कर पाओगे। थोड़ा-थोड़ा करके मैं आपको सेल्फ लव के बारे में सिखाना चाहती हूँ। जितना यूट्यूब पे मैं सिखा सकती हूँ उतना थोड़ा-थोड़ा करके सिखाना चाहती हूँ और मैं उन सारी चीज़ों को आपको सिखाऊंगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहली चीज़ से कि पहले आपको क्या करना है। इसमें से एक चीज़ भी आप फॉलो करते हो तो आप अपनी सेल्फ लव की जर्नी को स्टार्ट कर दोगे उसी वक्त, ठीक है। तो चलिए मैं अभी आज इस वीडियो में तीन चीज़ों के बारे में बताऊंगी, क्योंकि एक साथ बहुत सारी चीज़ें बताने का कोई मतलब नहीं होता। धीरे से धीरे धीरे आराम आराम से मैं आप लोगों को चीज़ें बताऊंगी। वैसे तो सब कुछ इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी इस वक्त आप जिस भी चीज़ को फॉलो कर पाओ उसे करना, ठीक है गाइस। पहली चीज़ जो कि सेल्फ लव में आपकी सबसे ज़्यादा हेल्प कर सकती है वो है खुद की आलोचना नहीं करना। आलोचना का मतलब होता है क्रिटिसिज्म, यानी जब आप अपनी बुराई करते हो तो आप अपनी आलोचना कर रहे हो। तो आज अभी और इसी वक्त मुझसे ये वादा कीजिए, खुद से ये वादा कीजिए, प्रॉमिस कीजिए, कसम खाइए कि आज के बाद, इस वक्त के बाद जब आप ये वीडियो देख रहे हो उसके बाद से कभी भी लाइफ टाइम के लिए आप कभी भी अपनी क्रिटिसिज्म नहीं करोगे, अपनी बुराई नहीं करोगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप कैसे अपनी बुराई करते हो। आप जरा एक बार खुद को मिरर में जाके देखिए, अभी ही देखिए, जाइए मेरी वीडियो सुनते सुनते जाइए या मिरर लेके आइए और फिर आप अपने आप को मिरर में देखिए। मिरर में देखने के बाद आप लोग क्या सोच रहे हो मुझे बताइए। हो सके तो वीडियो पे कमेंट करिए कि मिरर देखने के बाद आपके माइंड में आने वाला सबसे पहला थॉट क्या था। यूजुअली हम क्या करते हैं कि हम जब मिरर में खुद को देखते हैं तो हम अपने अंदर कमियां देखते हैं, मतलब हमारे अंदर क्या कमी है। जैसे कुछ लोग सोचते हैं कि मेरी स्किन पे ये है वो है, पिंपल्स हो गए, मेरी आंखें ऐसी हैं वैसी हैं, मेरा हेयर स्टाइल अच्छा नहीं है, मेरे हेयर अच्छे नहीं हैं, मेरी आईब्रोज अच्छे नहीं हैं, मेरे लिप्स ख़राब हैं, मेरी फे-, मेरा फेस ख़राब है, मेरी बॉडी ख़राब है, मेरा शेप ख़राब है, या मैं ये तो हुआ बॉडी को लेके आपने बुराई करी। इससे ही, इसके ही जैसी बहुत सारी बुराइयाँ हैं जो आप अपनी करते हो, जैसे कि आप सोचते हो मैं पढ़ने में अच्छा नहीं हूँ, बोलने में अच्छा नहीं हूँ, मैं चलने में अच्छा नहीं हूँ, मेरे पास अच्छे कपड़े नहीं है। इस तरीके से आप कुछ ना कुछ तरीके से अपने अंदर कमियाँ ढूंढते रहते हो। हर बार आप अपनी कमी ढूंढते हो। ये पहली चीज़ है कि अगर आप खुद से प्यार करते हो तो आप जैसे हो बिल्कुल उसी रूप में खुद को स्वीकार कर लीजिए, बिल्कुल उसी रूप में खुद को एक्सेप्ट कर लीजिए। इसीलिए ये अफर्मेशंस मैं आपको बोलने के लिए हमेशा कहती हूँ, हमेशा कहती हूँ कि अफर्मेशंस बोलिए। I love and accept myself exactly as I am. तो आज आप ये समझ गए कि ये अफर्मेशन क्यों है, क्योंकि आपको अपने आप को एज it is स्वीकार करना है, ठीक है। तो आज ये पहली चीज़ मैं आप लोगों को सिखा रही हूँ। मैं सोच रही थी एक साथ दो चार चीज़ें बताऊँ, बट मुझे लगता है आज मैं आपको ये चीज़ भी बताऊँ और साथ में इससे रिलेटेड एक प्रैक्टिस भी बताऊँ, ताकि आप लोग अपने सेल्फ लव की जो प्रैक्टिस है वो स्टार्ट कर पाओ। देखिए, आप जो भी चीज़ मैनिफेस्ट करना चाहते हो वो अपनी जगह सही है। आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो, आपके डिज़ायर है कि आप उस चीज़ को मैनिफेस्ट करो, लेकिन ये कब हो पाएगा? ये तभी आराम से हो पाएगा जब आप खुद से प्यार करोगे। जब आप खुद से प्यार करते हो तो आप बहुत ही अच्छा महसूस करते हो, है ना? आप जब भी किसी ऐसे पर्सन को देखते हो जिससे आप प्यार करते हो तो आप कितना अच्छा महसूस करते हो। क्या कभी नोटिस किया है आपने किसी ऐसी चीज़ को देखने के बाद आपको कैसी फीलिंग आती है, जबकि जिस पर्सन से या जिस चीज़ से आप प्यार करते हो बहुत अच्छी फीलिंग आती है ना गाइस? बिल्कुल उसी तरीके से आप अगर जब खुद से प्यार करने लगोगे तो आप एक ऐसे पर्सन से प्यार करने लगोगे जो आपके साथ लाइफ टाइम रहने वाला है। आपके साथ लाइफ टाइम कौन रहेगा? एक पर्सन जो आपके साथ हमेशा रहता है और हमेशा ही रहेगा, वो आप खुद हो। तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि जिस पर्सन के साथ आप हमेशा रहोगे, लाइफ टाइम रहोगे, उसके साथ आपकी रिलेशनशिप बहुत ही प्यारी हो, लविंग हो? क्या आपको ये बात एक्साइटिंग नहीं करती कि आप अपनी खुद की कंपनी एंजॉय कर रहे हो बिल्कुल उसी तरीके से जैसे आप तब करते हो जब आप अपने बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड के साथ होते हो या आप किसी ऐसे प्लेस पे होते हो जिस प्लेस को आप पसंद करते हो? बिल्कुल उसी तरीके से जब आपको खुद से प्यार हो जाएगा तो आपको पता चलेगा आपकी लाइफ में रियल रोमांस स्टार्ट हो गया है, आपकी लाइफ एक्साइटिंग हो गई है, खुशियों से भर गई है, आपको जो चाहिए वो ऐसे चुटकी बजाते आपके पास आ जाती है। आप अपनी लाइफ में वो सारी चीज़ें अट्रैक्ट कर लेते हो जिसकी आपको ज़रूरत है। और सेल्फ लव की प्रैक्टिस धीरे धीरे होती है, धीरे धीरे चीज़ें काम करना स्टार्ट करती हैं।
सडनली कुछ भी नहीं होता, आपके माइंड में थॉट्स पैटर्न सब कुछ चेंज होने लगते हैं और आपकी लाइफ एक खूबसूरत रास्ते में चली जाती है, आपका रास्ता चेंज हो जाता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं लाइफ में लाइफ टाइम चेंजेस आते हैं, लेकिन जो चेंजेस आपके अंदर तब आएंगे जब आप खुद से प्यार करोगे, तो उस वक्त जो चेंजेस आएंगे वो वाकई में पॉजिटिव चेंजेस होंगे। लेकिन अगर आप खुद से प्यार नहीं करते, अपने बारे में अच्छा महसूस नहीं करते, तो जब लाइफ चेंज होगी तो आप निगेटिव सिचुएशंस, निगेटिव सर्कमस्टांसेस को अपनी लाइफ में अट्रैक्ट कर लोगे, ऐसे पर्सन्स को अट्रैक्ट कर लोगे अपनी लाइफ में जो आपको दुख देंगे। और सबसे बुरी बात ये होगी कि आप उनसे अटैच्ड हो जाओगे और फिर आप नीडी हो जाओगे, डिस्परेशन आपके अंदर कूट कूट के भर जाएगी, जैसा कि अभी आप लोगों के साथ होता है। तो चलिए आज पहला कदम सेल्फ लव की ओर बढ़ाइए। आज ये वादा करिए खुद से, मुझसे वादा करिए, मेरे वीडियो के नीचे कमेंट करिए या लिखिए कि हाँ दीदी मैं प्रॉमिस करती हूँ, दीदी मैं प्रॉमिस करता हूँ कि आज से, अभी से, इसी वक्त से मैं कभी भी अपनी आलोचना नहीं करूँगा, नहीं करूँगी। मैं खुद से प्यार करने की आ, मतलब पूरे दिल से मुझसे ये वादा करिए कि आप खुद से प्यार करेंगे। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ में, आपकी लाइफ को पूरी की पूरी चेंज करने की क्षमता रखता है ये एक वीडियो। समझे आप, आपको नहीं पता इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, मुझे पता है। और मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी जो मेरे साथ मेरी लाइव क्लासेस में जुड़े हैं, जो कि साथ में वर्कशॉप में काम कर रहे हैं मेरे, जो प्रैक्टिस कर रहे हैं सेल्फ लव की, प्लीज़ आप अपने बताइए आके कि आपको क्या फ़ायदा हुआ सेल्फ लव की प्रैक्टिस के पहले आप कैसा फील करते थे और अब जब आप सेल्फ लव की प्रैक्टिस कर रहे हो तब आप कैसा फील कर रहे हो, दोनों में क्या अंतर है, ज़रा आप मुझे आइए और यहाँ पे आके बताइए। तो गाइस आज मैंने एक ही टेक्निक मेंशन करी है, आज एक ही चीज़ बताई है। इस एक चीज़ को आप प्लीज़ फॉलो करिए। मैं सोच रही हूँ कि कुछ दिनों तक मैं आपको कुछ एक एक करके कुछ चीज़ें सिखाऊं जिससे कि आपके अंदर सेल्फ लव बढ़े, खुद से प्यार करने के तरीकों को आप सीखो। ये आपके लिए बहुत नई चीज़ है, इसीलिए मैं थोड़ा थोड़ा करके आपको बताऊंगी। तो चलिए आज से आपकी जर्नी स्टार्ट हो चुकी है, आज से आप खुद से प्यार करना शुरू कर दें, ठीक है गाइस। तो चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुद से प्यार करिए और अपनी मनचाही चीज़ों को मैनिफेस्ट करते रहिए। I love you guys, thank you so much for watching this video.